हेलो एवरीवन, मैं हूं Megha Balani and welcome to all of you. और आज हम करने वाले हैं अनसीन पैसेज, जो बहुत ज़्यादा डिमांड किया जा रहा था, तो इसलिए हमने कंजक्शन जो है वो हम बाद में करेंगे। पहले हम ये टॉपिक कर लेते हैं क्योंकि ये जो है बहुत ज़्यादा स्कोरिंग है, इसमें बहुत ज़्यादा मार्क्स के आते हैं और हर बोर्ड, चाहे कोई भी बोर्ड उठा लो, हर बोर्ड में अनसीन पैसेज ज़रूर पूछा जाता है। तो आज हम करेंगे, सॉल्व करेंगे। मैं आपको सिर्फ ये नहीं बताऊंगी कि कैसे करना है, कैसे क्या होना है, आपको ये बताऊंगी कि कई बार हम क्या हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा स्टक हो जाते हैं, समझ में नहीं आता है कि क्या है, कैसे करना है। तो हो सकता है हमें कई वर्ड्स जो हैं उनके मीनिंग नहीं पता हो, फिर कैसे करेंगे। यहाँ तो मैं आपको हर एक वर्ड का मीनिंग बताऊंगी, एक्सप्लेन करूंगी, लेकिन हम इस तरीके से समझेंगे कि अगर हमको ये पैसेज मिल जाता है और हमको कुछ वर्ड्स जो हैं जिनका मीनिंग नहीं समझ में आता है, तब कैसे समझना है, कैसे सॉल्व करना है। एज अ स्टूडेंट बताऊंगी कि कौन-कौन सी परेशानियां जब मैं छोटी थी मेरे साथ हुआ था, आज वो आपको भी हो सकती होंगी, शायद आप भी ये सारी चीज़ें फेस करते होंगे। तो वही चीज़ें देखेंगे। अनसीन पैसेज और सीन पैसेज दो चीज़ें हैं। तो अनसीन पैसेज तो हम समझेंगे जो सभी के बोर्ड्स में आता है, Seen Passage भी आता है और वो कहाँ आता है उसको भी डिस्कस करेंगे। और एक सैंपल मैं Seen Passage भी लेके आई हूँ ताकि आपको एक हिंट मिल जाएगा कि Seen Passage किस टाइप से आएगा और हमें कैसे उसको अटेम्प्ट करना है और किस तरह से उसको सॉल्व करना है। साथ ही साथ जो क्वेश्चन है उन क्वेश्चन के आंसर आपको किस तरीके से लिखना है, पैसेज तो आपको मिल जाएगा, उसमें से आप आंसर देख के लिख लोगे, लेकिन उसको लिखने का तरीका वो भी हम देखेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पैसेज जो है हम उसको देखेंगे। फर्स्ट पैसेज ये ना, ऐसे ही हमने तीन पैसेज लिए हैं, वन बाय वन सबको समझेंगे। तो देखो आपके सामने कोई एक पैसेज आएगा और उस पैसेज को आपको लगेगा कि मुझे पढ़ना है, फिर पढ़ के उसको समझना है, फिर समझ के फिर क्वेश्चन देखने हैं, फिर क्वेश्चन देख के उनके आंसर समझने हैं कि अच्छा इन क्वेश्चन का क्या आंसर लिखना है। हम ऐसे ऐसे सोचते हैं और इसमें बहुत ज़्यादा टाइम ले लेते हैं। ठीक है, तो ये ऑलमोस्ट सभी बोर्ड्स में अगर मैं ओवरऑल देखूँ तो किसी के दो पैसेज आते हैं जो अप्रॉक्सली पूरा मैं कंप्लीट नहीं कहूँगी, फोर्टीन मार्क्स का इतना आ जाता है, या फिर टेन मार्क्स का आ जाता है कि एक पैसेज आपका टेन मार्क्स का आ गया, फिर दूसरा फोर मार्क्स का आ गया, या फिर टेन मार्क्स एक, एक हो गया सेवन मार्क्स का, दूसरा आ गया सेवन मार्क्स का मार्क्स का। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट, जैसे bihar board की अगर मैं बात करूं तो वहां पे दो पैसेज आते हैं और एक पैसेज जो होता है वो सेवन मार्क्स का होता है। ऐसे दो पैसेज होते हैं, दोनों को हमको सॉल्व करना होता है। ठीक है, अगर यूपी बोर्ड की बात करूं तो उसमें एक पैसेज आता है टेन मार्क्स का और एक हमारा Seen Passage आएगा वो आपका फोर मार्क्स का होता है, तो टोटल फोर्टीन मार्क्स का ये हो गया। ऐसे ही rajasthan board या और जितने भी बोर्ड हैं सभी में जो है पैसेज जो है मस्ट है, सभी में आता है और उसको ऑलमोस्ट टेन मार्क्स का तो आप मान के ही चलो कि टेन टू फिफ्टीन मार्क्स में तो आते ही आते होंगे। तो सोच लो कितनी बड़ी बात है। और हमको करना क्या है, सिर्फ पैसेज को देखना है, पढ़ना है और उसी में से क्वेश्चन देख के हमको आंसर्स लगाने हैं कि कौन कौन से होंगे। कहाँ आपको प्रॉब्लम होगी वो भी डिस्कस करेंगे कि कहाँ कहाँ हमें प्रॉब्लम आ सकती है। तो देखो पैसेज आएगा, सबसे पहली चीज़ क्या करनी है आपको, हम क्या करते हैं, पैसेज को पढ़ना शुरू कर देते हैं, पढ़ते हैं, उसको ट्रांसलेट करने की कोशिश करते हैं। तो देखो इतनी ज़्यादा इंग्लिश हो सकता है नहीं आ रही हो आपको, या आती भी हो तो वेरी गुड है, अगर नहीं आती है तब हम क्या करेंगे, हम एक वर्ड समझ ना समझ में आएगा, हम वहीं पर ही थोड़े से फंस जाते हैं और हमारा कॉन्फिडेंस जो होता है वो लूज हो जाता है कि नहीं हो पा रहा है, कैसे करेंगे, क्या करेंगे। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है ट्रिक जो मैं बताती हूँ कि उसको किस किस तरह से आप फॉलो करो। आपको फिफ्टीन मार्क्स, फिफ्टीन मिनट्स मिलते हैं ना पढ़ने के लिए, पेपर को रीड करने के लिए फिफ्टीन मिनट्स मिलते हैं। उस फिफ्टीन मिनट्स में आपको क्या करना है, उस फिफ्टीन मिनट्स में आपको वो सारी चीज़ें देखनी है जो चॉइस वाली है, जिसमें चॉइस करना है। जैसे पैसेज आएंगे तो दो आएंगे, वन और टू, है ना। आपको उन दोनों में से एक पिक करना है कि मुझे ये वाला सॉल्व करना है। तो उस फिफ्टीन मिनट में आप क्या करो, एक बार नज़र मार लो पैसेज को, एक बार देख लो कि किसकी लैंग्वेज मुझे ज़्यादा ईजी लग रही है, किसकी मुझे थोड़ी सी टफ लग रही है। उन दोनों में से आप एक चुनाव कर लो कि मुझे ये वाला पैसेज जो है मुझे ये थोड़ा ठीक लग रहा है, मैं इसके लिए आगे जाऊंगा, मैं इसको आगे सॉल्व करूंगा, ठीक है। ऐसे ही हम लेटर्स को देखते हैं, या फिर आप क्वेश्चन जो होते हैं वो भी चॉइस में होते हैं, या जितनी भी आपको चॉइस वाली चीज़ें हैं आप उसमें ये सारी चीज़ें देख लेते हो। तो अभी बात हम कर रहे हैं पैसेज की, तो पैसेज में आपको क्या करना है, उस पैसेज में आप चॉइस कर लो कि मुझे कौन सा वाला पैसेज जो है जिसकी लैंग्वेज मुझे सही लग रही है, ईजी लग रही है, मुझे थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है कि क्या करना है, तो वो देख लो। दूसरी चीज़, पैसेज में कभी भी अपने से अलग आंसर ऐड करके नहीं लिखना है, सिर्फ अपनी लैंग्वेज में लिखना है, अपने से आंसर ऐड करके नहीं लिखना है कि हाँ मान लो यहाँ पे टेलीविज़न के बारे में आया तो आप टेलीविज़न के बारे में जब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर कुछ आंसर पूछा जा रहा है तो आप उसमें एक दो बातें अपने मन से लिख रहे हो, ये गलती बिल्कुल नहीं करना है। जो पैसेज में दे रखा है आपको वहीं से ही इंफॉर्मेशन पिक करनी है और वही लिखना है, बस आंसर लिखते समय अपनी लैंग्वेज में लिखना है। क्लियर? तो ये चीज़ करनी है। अब आपको देखो पहले चीज़ करना क्या है, जैसे ही पैसेज आएगा फटाफट से उसको रीड कर लो एक बार, सिर्फ एक बार रीड करो और रीड करके कुछ कुछ अंडरस्टैंडिंग बिठा लो कि क्या है। जिसका वर्ड का मीनिंग नहीं समझ में आ रहा है उसको छोड़ दो, उसके पर उसके पास जाओ ही मत कि इसका मतलब नहीं समझ में आ रहा है क्या है। एक बार बस पढ़ लो और फिर सीधा अपने स्विच कर लो क्वेश्चन पे। या तो मैं ये कहूँगी सबसे अच्छी चीज़ है कि आप सीधा क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन देख के अपने क्वेश्चन में से जो भी वहां से वोकैब दिख रही है आपको वो वाली वोकैब ले लो और उसके बाद आप जाओ सीधा पैसेज पे। तो दो तरीके हैं, या तो एक बार फटाफट से पैसेज को पढ़ लो, या दूसरा तरीका जो मुझे भी ठीक लगता है कहीं कहीं कि आप क्वेश्चन देख लो। क्वेश्चन देखने से क्या होगा, आपको क्वेश्चन की जो पॉइंट्स हैं, जो दिख रहा है कि क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, वो लाइंस आपको मिल जाएंगी। तो आप सीधा क्या करोगे, पैसेज में जाओगे, उन सीधा लाइन पे जाओगे। तो ये चीज़ करना ज़्यादा बेटर लगेगा। तो हम क्या करते हैं, अब मैंने पैसेज दिखा दिया आपको, तो आप पैसेज देख लो। ये पैसेज है जिसको हम रीड कर सकते हैं, television one of the most prevalent media influence kids life, ठीक है। अब मैं इसको ट्रांसलेट कर दूंगी, लेकिन मैं अभी सिर्फ और सिर्फ आपको दिखा रही हूँ, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा हट जाती हूँ, आप चाहो तो पॉज करके इसको पढ़ लीजिए, समझ लीजिए अगर आपको लगता है, बट मैं अगर आपको सजेस्ट करूंगी तो आपको क्या करना है, पहले सीधा क्वेश्चन पे स्विच करो, ठीक है। क्वेश्चन क्या क्या पूछा है, एक तो पूछा है how does TV desensitize children to violence, ठीक है। एक चीज तो हमको ये समझ में आई कि कुछ टीवी डीसेंसिटाइजेशन सेंसिटाइज होगा वो हमको देखना है, ठीक है, इसको मार्क कर लेते हैं, ये जाके हमको पैसेज में देखना है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, why should parents pay a close attention to TV news viewing by children. Parents को क्यों अटेंशन देना चाहिए जब चिल्ड्रन जो हैं वो टीवी देख रहे हो, ऐसा कुछ है तो पे अटेंशन समथिंग समथिंग हमको ये पैसेज में देखना है। थर्ड क्या है, find the word in the passage that means the state of being grossly fat and overweight. अब यहां पे हमको प्रॉब्लम आएगी, क्यों? क्योंकि जैसे ऐसे वाले क्वेश्चन होते हैं जिसमें आपको सिनोनिम्स पूछा जाएगा या एंटोनिम्स पूछा जाता है। सिनोनिम्स मतलब सेम वैसा ही पर्यायवाची शब्द जिसको बोलते हैं, और एंटोनिम्स पूछा जाता है यानी कि उसका ऑपोजिट, है ना। तो वहां पर आपको प्रॉब्लम आ सकती है, तो उसके लिए आपको वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए। लेकिन वो बात की बात है, मान लो अगर आपको पूरे पैसेज में एक ऐसा क्वेश्चन है जो वन मार्क्स का होगा, तो अगर आपको वो नहीं आ रहा है तो उसको आप छोड़ दो, बजाय कि बाकी सारी चीजों के लिए उस एक के लिए टेंशन लो और चीजों पे फोकस करो कि अच्छा मुझे इस वर्ड का मीनिंग नहीं आता है, देखूंगा बाद में, उसको भी ट्रिक से देखेंगे, अगर हो सकता है सॉल्व हो सकता है तो करेंगे, अदरवाइज छोड़ देंगे। तो नेक्स्ट देखो, जैसे ये वाला है एक, ये ये थोड़ा सा ट्रिकी है, इसको देखना पड़ेगा। Next, give the opposite of violent. Violent का ऑपोजिट क्या होता है? वायलेंट मतलब हमको पता है सबको कि वायलेंस मतलब बहुत ज्यादा कोई शोर चिल्लाता है, चीखता है, उसको कहते हैं ना। और इसी का ही शांत, शांत तो शांत को हम क्या बोलते हैं, पीसफुल बोलते हैं। तो इसका मीनिंग तो हमको यहीं पर ही आ गया, इसके लिए हमको कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है, हमने यहीं लिख दिया पीसफुल। जब आंसर लिखना होगा तब लिख देंगे, अभी हमको ये पता चल गया। तो एक हमको ये कंप्लीट हो गया, बाकी के हमको ये ढूंढने हैं, और ढूंढने के लिए क्या करना है, सीधा फिर से जाएंगे हमारे पैसेज पे। कितना टाइम बच गया, हम पैसेज पढ़ते, उसको समझते, ये सारी चीजें करते, इससे अच्छा है कि पहले क्वेश्चन देख लो। क्वेश्चन में क्या बोला है, डीसेंसिटाइज। अब क्वेश्चन को समझ लो कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि how does TV जो है, टीवी जो है वो कैसे डीसेंसिटाइज, सेंसिटाइज मतलब होता है सेंसिटिव, सेंसिटिविटी हम समझते हैं, सेंसिटिव क्या होता है कि भाई कोई चीज बहुत ज्यादा संवेदनशील होता है। अब डी हो गया तो इसका मतलब क्या हुआ, ये ऑपोजिट हो गया कि असंवेदनशील बना दिया है किनको, बच्चों को, किसके लिए, वायलेंस के लिए, ठीक है। अब हम फिर से जाते हैं कहां पर, हमारे पैसेज पे। पैसेज में देखो डीसेंसिटाइज कहां दिख रहा है आपको, वो हमें दिख रहा है, ये रहा डीसेंसिटाइज, ठीक है, दिख गया। अब यहां से देखो कहां क्या करना है, टीवी कैन, जो टीवी है वो डीसेंसिटाइज करती है चिल्ड्रन को टू वायलेंस के लिए as some of the most Violent TV shows are children's cartoon, कि चिल्ड्रन के जो कार्टून है वहाँ से उनको वायलेंस मिल जाता है। और दूसरा चीज़ क्या है, वो वायलेंस जो है वो उनको कैसे दिखाते हैं, in which violence is a portrait as a humorous. ये जो वायलेंस है वो उनको दिखाया जाता है कैसे, ह्यूमरस में। ह्यूमरस मतलब क्या होता है, अगर आपको याद हो तो हमने जब चैप्टर्स करते थे तो हमने वहाँ पे एक ह्यूमरस जो है ये वर्ड समझा था, जो हमने एक पोम में देखा था, जिसमें नहीं बताया था कि एनिमल्स जो हैं वो उनको डिफरेंट डिफरेंट टाइप की तरह बताया था कि जब जब, अ, बेयर आएगा तो बेयर आपको क्या करेगा, हग करेगा, वो वाली जो थी देखा था हमने उस पोम में बताया था कि ह्यूमरस वे। तो आपको वहाँ से अगर याद रह गया कि ह्यूमरस मतलब क्या होता है कि कोई भी चीज़ जब हंसी के साथ कोई चीज़ होती है तो उसको कहते हैं हम। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि कार्टून में क्या करते हैं, कार्टून में, अ, वायलेंस दिखाते हैं और लोग बच्चे उस चीज़ को क्या करते हैं, उस चीज़ को बहुत इंजॉय करते हैं। उनको लगता है कि अरे यार कितना अच्छा लग रहा है, भले वो एक दूसरे को मार रहे हैं। अब जैसे एक हीरो बन के चलता है, एक दूसरा विलेन है, अब उन दोनों के बीच में जब वायलेंस होता है तो बच्चे ये तो देख ही रहे हैं ना कि वायलेंस भी एक चीज़ हो रही है, किसी चीज़ को हम दिखा रहे हैं और एक गुड थिंग भी हो रही है, तो दोनों थिंग हो रही है तो बच्चा कुछ भी ले सकता है, वो अच्छी चीज़ भी ले सकता है, बुरी चीज़ भी ले सकता है। तो यहाँ पे बताया कि कार्टून एक ऐसी चीज़ है जिससे ये सारी चीज़ें होती है। और दूसरा क्या बोला है, it's seldom that realistic consequence of violence of violence are shown. और साथ ही साथ क्या होता है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो उनको रियलिस्टिक होती हैं, रियलिस्टिक लगती हैं कि हाँ ये सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, जबकि ऐसा दिखाया जाता है उसमें, जबकि ऐसा नहीं होता है ना। तो ये दो चीज़ें जो हैं हमको दिख रही हैं। अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने आंसर को लिखना है। तो आंसर लिखने का तरीका मैं आपको बताती हूँ कि आंसर कैसे लिखोगे। तो क्वेश्चन क्वेश्चन हम क्वेश्चन हमने देख लिया, आंसर बाद में लिखेंगे, अभी सिर्फ और सिर्फ यहाँ से हम टिक कर लेते हैं कि ये ये चीज़ें हैं जिनको हमको करना है। तो ये फर्स्ट का आंसर हो गया। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, why should parents pay to close attention to TV news viewing by children, कि पेरेंट्स को जो है वो अटेंशन क्यों करना चाहिए जब चिल्ड्रन जो होते हैं वो टीवी न्यूज़ देखते हैं। तो इसका क्वेश्चन का हमको आंसर देखना है। आप देखो आपको कहाँ दिख रहा है पेरेंट्स वाला, ये ये वाला दिख रहा है यहाँ पे। Parents should also pay close attention to what their children see in the news since studies that have shown that the kids are more afraid of violence in news coverage than in any other media content. यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि पेरेंट्स जो हैं उनको क्या करना चाहिए, अटेंशन रखना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए चिल्ड्रन के ऊपर, क्योंकि क्या बताया गया है कि स्टडीज़ के अकॉर्डिंग बताया गया है, यानी जितना भी स्टडी किया गया है, देखा गया है सूत्रों के अनुसार कि बच्चे जो होते हैं ना उनको सबसे ज़्यादा जो वायलेंस जो दिखता है वो कहाँ से दिखता है, वो उनको न्यूज़ से पता चलता है। और ये ही एक मीडिया का ऐसा कंटेंट है जहाँ पे ज़्यादा कोई भी न्यूज़ जो होती है बहुत ही बड़ा चढ़ा के कुछ इस तरह से बताई जाती है। न्यूज़पेपर में आप जस्ट पढ़ते हो और दैट्स इट. लेकिन क्या करते हैं न्यूज टीवी चैनल वाले जो न्यूज़ वाले होते हैं वो कैसे बताते हैं, हर एक चीज़ को बहुत बड़ा बड़ा के बताएंगे, जब बताते जाएंगे, रिपीट करते जाएंगे, तो जो चीज़ रिपीट हो रही है बार बार जो हम देख रहे हैं वही हमारे माइंड में चलती जाती है। तो बच्चों के साथ ये चीज़ें ज़्यादा होती हैं। तो यहाँ से हमको आंसर दिख रहा है। अब हमको अपने आंसर को कैसे लिखना है वो हम अभी डिस्कस करेंगे। तो सेकंड का आंसर मुझे मिल गया यहाँ पे।
नेक्स्ट, नेक्स्ट अब देखो नेक्स्ट वाला क्या है ना, नेक्स्ट वाले में हमको थोड़ा समझ में कम आ रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऐसे बोल रहे हैं कि वर्ड में, अ, पैसेज में एक वर्ड निकालना है आपको, ऐसा वर्ड निकालना है जिसका मीनिंग है ना इतनी बड़ी लाइन का हो, यानी एक वर्ड होगा और वो उसका मीनिंग जो होगा ये सारी चीजों का। तो क्या दे रखा है, the state of being glow, uh, grossly, grossly मतलब होता है हद से ज्यादा ना, फैट और ओवरवेट, ठीक है। अब ओवरवेट दे रखा है, अब आपको दिख रहा है कि फैट ओवरवेट ऐसा ऐसा कुछ है। अब फिर से पैसेज पे जाते हैं और देख लेते हैं, एक बार नज़र मार लेते हैं कहीं से हमको समझ में आ रहा है क्या कि ओवरवेट वाली कोई चीज़ हो रही है। तो देखो television is one of the most prevalent media influence दिख रहा है, टू डिकेड्स हंड्रेड द स्टडीज, यहाँ पे कुछ भी ऐसा मोटापे वाली चीज़ नहीं दिख रही है। While a direct cause and यहाँ पे नहीं हो रहा है, यहाँ पे हमने पढ़ ही लिया था अभी अभी। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, TV viewing is a sedentary activity. Sedentary मतलब क्या होता है, मैं, अ, मीनिंग बता देती हूँ। सेडेंट्री मतलब होता है कोई चीज़ जो है वो बहुत कम गति से जब होती है उसको सेड-, अ, सेडेंट्री बोलते हैं। सेडेंट्री एक्टिविटीज हो गई हैं। अब यहाँ बता रहे हैं कि टीवी जो देखते हैं उससे क्या क्या हो रहा है, एंड हैज बीन प्रूवन कि क्या बता रहे हैं कि सिग्निफिकेंट, ये बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टर है in childhood obesity as well as encouraging the sedentary lifestyle. अब उनकी लाइफस्टाइल है जो वो कैसी हो गई, बिल्कुल धीरे हो गई है। Television can also contribute contribute to childhood. जो टेलीविजन है वो क्या कर रही है, वो चाइल्डहुड में obesity by aggressively marketing junk food, लो आ गया junk food to young audience. अब यहाँ से आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि मुझे जो वर्ड इतना बड़ा दिखा है उसका क्या मीनिंग हो सकता है। तो अगर बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है, मेरे को तो पता ही नहीं है कुछ कि क्या कैसे होगा, तब आपको क्या करना है, तब आपको थोड़ा सा सोचना है कि देखो जंक फूड टू यंग, इनका मतलब हमें पता है, ऑडियंसेस ये भी हमको पता है, मार्केटिंग भी हमको उसका मतलब पता है, एग्रेसिवली मतलब बहुत ही हद से ज़्यादा कोई चीज़ आप बस, अ, उत्सुकता से कोई चीज़ खा रहे हो ना, उसके लिए है। कॉन्ट्रीब्यूटेड टू द, यहाँ पे दिखा रहे हैं जंक फूड। अब अगर आप इस पूरी लाइन में देखो तो आपको सिर्फ एक वर्ड है जिसका मीनिंग नहीं समझ में आ रहा है। ये मैं जस्ट सिर्फ क्या दे रही हूँ, ट्रिक दे रही हूँ कि इस तरह से आप ध्यान से सोचोगे तो आपको कुछ कुछ समझ में आ जाएगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जो ओबेसिटी है, ये लग रहा है इस लाइन के अकॉर्डिंग कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि ओबेसिटी यानी कि चाइल्डहुड ओबेसिटी किससे हो जाता है, चाइल्डहुड का जो मोटापा हो जाता है वो किस वजह से हो जाता है, वो एक जगह पर टीवी देखते रहते हैं और इसकी वजह से वो क्या करते हैं, बैठे बैठे खाते रहते खाते रहते टीवी देखते हैं, कोई और चीज़ नहीं करते हैं। तो वहां से हमको ये चीज़ समझ में आ रही है कि ओबेसिटी का मीनिंग क्या होता है, ग्रोसली फैट एंड ओवरवेटेड, ठीक है। तो यहाँ से आप इस चीज़ से हिंट लगा सकते हो कि हाँ इसका मतलब ये होगा। ओके, तो आई थिंक ऑल सॉल्व, सारे सॉल्व कर लिए हमने। अब आप देखो आंसर कैसे लिखने हैं, ठीक है। फर्स्ट, फर्स्ट दे रखा है how does TV desensitize children to violence, ठीक है। अब इसको क्या करा है, क्वेश्चन दिया है हाउ से, तो आप क्या करना, आप जब आंसर लिखोगे तब आप इस तरह से लिखना, टीवी डिसेंसिटाइज children to violence violence. अब यहाँ पे फिर से अपने आ, वो पैराग्राफ पे आ जाओ, तो यहाँ से लिख सकते हो TV can desensitize children to violence as, यहाँ तक लिख के अब अपने आंसर को नंबरिंग में लिखो, क्योंकि पहला नंबर आपको कहाँ से दिख रहा है, फर्स्ट नंबर आपको दिख रहा है यहाँ से, तो आप पूरा क्वेश्चन इस तरह से लिख के एज करके यूँ कर देना और अपने आंसर को वन नंबर डाल के यहाँ लिखना कि पहला रीजन तो क्या है, some of the most violent TV shows are children's cartoons in which violence is portrayed as humorous. ठीक है, फर्स्ट आंसर तो फर्स्ट पॉइंट में ये लिख देना, फिर सेकंड पॉइंट डालना और सेकंड पॉइंट में यहां से लिखना it is seldom that realistic consequence of violence are shown. हमने कोई ट्रांसलेट नहीं किया, हमने कोई चीज़ समझी नहीं, हमने सिर्फ और सिर्फ वो चीज़ की है जो हम उस टाइम पे करेंगे, क्योंकि ऐसा नहीं होगा कि आपको सब कुछ सबका मीनिंग आता होगा, आप पूरा ट्रांसलेट करोगे फिर ये चीज़ करोगे। मैं भी अपनी लाइफ में जब मैं छोटी थी, मतलब स्कूल में थी, तब मैं भी ये चीज़ करती थी, पूरा ट्रांसलेट करती थी, लेकिन तब किसी ने बताया नहीं कि इसको ट्रांसलेट नहीं करना होता है, आपको सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग से समझना होता है, पैसे जिसी के लिए होते हैं। तो अब यहाँ पे ये चीज़ समझ में आ गई, तो यहाँ से हमने ये चीज़ कर ली। क्यों कहते हैं इसको राइटिंग स्किल वाला है, ये रीडिंग, रीडिंग वाला है, क्योंकि रीडिंग में क्या है, आप रीड कर रहे हो, कुछ रीड करके समझ रहे हो, तो कितना समझ पा रहे हो वो यहाँ पे देखते हैं, आपका चेक करते हैं कि आप कितना चीज़ समझ पा रहे हो। <coughs> ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन था, सेकंड था कि why should parents pay a close attention to TV news viewing by, viewing by children. जब पेरेंट्स जो होते हैं, अब जब भी क्वेश्चन वाई से स्टार्ट हो ना, तो आप क्या करना, आप हमेशा अपने आंसर को इस तरीके से लिखना कि जैसे वाई दे दिया तो आप लिखिएगा parents should pay a close attention to news viewing by children because, because के बाद अपना आंसर शुरू करना। सीधा पहले लिखना, जो भी आपका सब्जेक्ट है उसको उठाना, पेरेंट्स, उसके बाद अपनी वर्ब लगाना, parents should pay a close attention to TV news viewing by children because, यहाँ तक अपना सेट कंप्लीट करके फिर जाना अपने पैसेज के पास। अब पैसेज में जाओ, पैसेज में कहाँ से देखा था हमने, यहाँ पे देखा था, तो ये चीज तो हमने लिख ही ली थी कि parents should pay close attention to what. अब आप ना अगर यहाँ से लिखोगे कि what their children see in the news since studies haven't show that the kids are more afraid of violence in news coverage, तो ये ऐसा लगेगा कि बिल्कुल छाप दिया है ऐसा का ऐसा। लेकिन अगर आप अपनी लैंग्वेज में लिखोगे तो वो ज़्यादा बेटर तरीके से लगेगा, और जब हम पढ़ेंगे तो हमको समझ में आएगा कि हाँ आंसर बिल्कुल सही तरीके से लिखा जा रहा है। कैसे लिखा जा रहा है, parents should, parents should pay a close attention to TV news viewing by children because, अब अपने आंसर पे आओ, because ये किड्स लिखा है ना, इट्स किड्स की जगह आप चिल्ड्रन लिख देना। अब कुछ कुछ चीजें आप खुद से चेंज करके लिख सकते हो। अब यहाँ पे आप ऐसे लिखना, because children are more afraid of violence in news coverage, that's it.
कंप्लीट। ये सारी चीज़ें मत लिखना कि स्टडी से पता चला ये, बस हमको क्या बता रहा है, हमसे ये बोल रहे हैं ना कि भाई क्यों करना चाहिए पेरेंट्स को अटेंशन। पेरेंट्स को इसलिए अटेंशन करना चाहिए, इसलिए ध्यान रखना चाहिए क्योंकि न्यूज़ कवरेज जो होती है वो ज़्यादा वायलेंट करती है और ज़्यादा डरा देती हैं बच्चों को। अफ्रेड मतलब होता है डराना, ठीक है। तो इससे आपका आंसर ज़्यादा स्वीट लगेगा, अच्छा लगेगा, बजाय कि आप तीन लाइनें ऐसी कैसी लिख दो। तो ये चीज़ ध्यान रखना, आपको आंसर अच्छे से लिखना आना चाहिए, उसी के नंबर्स मिलते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमने देखा था वर्ड। अब आपको क्या दे रखा है कि वर्ड बताना है पैसेज में जिसका हमने अपने अकॉर्डिंग निकाल दिया है कि ओबेसिटी है और एक्चुअल में भी ओबेसिटी ही होगा इसका आंसर। मैंने सिर्फ आपको बताया है कि किस तरीके से आप कर सकते हो। आपके पास बहुत पैसेजेस मिल जाएंगे, आप कई तरीके के कर सकते हो, लेकिन मैं ये सिखाना चाहती हूँ कि अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तब आप किस किस तरीके से अपने आंसर को लिख सकते हो, वो हमको सीखना है, ठीक है। तो यहाँ पे ओबेसिटी हो जाएगा। हो सकता है आपको आंसर नहीं मिले, आपका हो सकता है ये गलत हो जाए, लेकिन इस तरीके से अगर सॉल्व करोगे तो आपको डेफिनेटली आंसर मिल जाएगा, ठीक है। आप प्रैक्टिस करके देखना, आप इसी तरह से प्रैक्टिस करके देखना, और भी बहुत सारे सेट निकाल लेना एक, एक दो बार। आज पढ़ो, आज के आज ही पढ़ के और आज के आज ही उसको एक दो तीन जो सेट हैं वो निकाल लो, सॉल्व करके देख लो कि देखो हाँ हम वो चीज़ कर पा रहे हैं जो मैम हमको समझाना चाहती है, क्या हम भी उसी डायरेक्शन में सोच सकते हैं कि हाँ अगर हम पूरा पैसेज ना समझे, सीधा क्वेश्चन पे स्विच करो, उसके बाद अपने पैसेज पे आओ, तभी आपको सारी चीज़ें समझ, क्योंकि पढ़ोगे करोगे बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा उसमें, और हमको बाकी चीज़ों पे तो आप जितना आपका टाइम बच जाता है आप उसमें अपनी और चीज़ें अच्छे से करो, जैसे लेटर हो गया, वहाँ आपको अपनी राइटिंग स्किल अच्छी बतानी है तो वहाँ टाइम अच्छे से दो, अच्छे तरीके से उसको लिखो, जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उनको अच्छे से लिखो, ग्रामर पोर्शन है उसको कंप्लीट करो। ये चीज़ों को और इन चीज़ों में आपको देखना क्या है, इन चीज़ों में आपको लिखने का तरीका जो है ना वो अच्छे से लिखना है आपको, कि क्वेश्चन जो मिल गया तो सीधा एज इट इज पैसेज में से नहीं लेना है, खुद की लैंग्वेज में बना के लिखो, एक्स्ट्रा कुछ नहीं डालना है। मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं डाला, ऐसा नहीं किया कि मैंने यहाँ पे दो तीन चीज़ें और बता दी कि हाँ न्यूज़ जो है वो ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है, चलो वो तो इन्फ्लुएंस तो दे रखा था कि न्यूज़ जो है वो हमको और ज़्यादा क्या करती है, नॉलेजेबल बनाती है, वो सारी चीज़ें हमने नहीं लिखी क्योंकि हमको वहाँ जाना ही नहीं है, हमको पैसेज के अंदर जो इन्फॉर्मेशन है सिर्फ वही लेनी है, सिर्फ लैंग्वेज अपनी लिखनी है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पैसेज। अब मैं अच्छा आंसर भी दिखाई देती हूँ ना। फर्स्ट का आंसर क्या है, how does TV desensitize desensitize children to violence, तो इस तरीके से आप अपने आंसर को लिख दीजिएगा। नेक्स्ट हमने देखा था why should pay parents pay attention, तो इसके लिए भी parents should pay attention because करके आप लिख दीजिए the violence in the news coverage can make the children feel scared. अब मैंने देखो यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे इस तरह से लिखा हुआ है बिकॉज द वायलेंस, बिकॉज तक हमने भी लिखा, लेकिन हमने क्या किया, हमने पैसेज में से उसी टाइम, अब देखो यहाँ पे ये भी मेरा ही लिखा हुआ है, लेकिन मैंने उसको क्या किया, उसको मैंने अभी आपके सामने एक्सप्लेन करते करते मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया कि चिल्ड्रन जो है वो इस, इस तरीके से होते हैं, तो आप वो तरीका अपनाओगे तो ज़्यादा बेटर है। अब यहाँ पे भी ये भी सही है और वो भी सही है, दोनों ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, ओवरवेट के लिए हमने देखा था तो ओबेसिटी होगा, this is the right answer. And next है वायलेंट। वायलेंट का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ वायलेंट होना, तो उसके लिए हम पीसफुल लिखते हैं। ओके, अब आप अपने आंसर को कैसे लिखो, जैसे वायलेंट है, ये क्या दे रखा है, इन्वर्टेड कॉमा में दे रखा है, तो आप इसी तरीके से अपना आंसर लिखो, the opposite of violent is peaceful. ठीक है ना, ऐसे सिंपल पीसफुल लिख दोगे मार्क्स तो वहाँ से भी मिल जाएँगे, लेकिन थोड़े अपने आंसर को अच्छे से बना के लिखोगे तो ज़्यादा अच्छा लगता है। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट पैसेज मैं थोड़ा सा साइड हो जाती हूँ, आप एक बार चाहो तो पढ़ना चाहो पढ़ लीजिए, उसके बाद हम इसको सॉल्व करेंगे। देखिए क्या दे रखा है, it is rare to find someone with good technical and communi-, communication skills. Uh, communication skill के बारे में बता रहे हैं। यू कैन गेट, मैं एक बार रीड ही कर देती हूँ, you can get far ahead of your colleagues if you combine the two early in your career. People will जज, इवेल्युएट, प्रमोट और block you based on your communication skill. इसकी लैंग्वेज बहुत सिंपल लग रही है और बहुत सिंपल भी है, तो आपको ऐसे ही मिलेगा। एक पैसेज जो है वो आपको खुद को ही लगेगा कि हाँ ये चीज़ मुझे ज़्यादा इजी लग रही है, ये वाली मुझे थोड़ी सी टफ लग रही है। तो जैसे भी आपको हो वो 15 मिनट्स में आप ये चॉइस करना कि मुझे कौन सा पैसेज पिक करना है और किसको मुझे सॉल्व करना है। नेक्स्ट है since habits from form by repeating both good and bad forms of communications, learn to observe great communicators and adopt their styles and traits in written and verbal forms. The art of listening and the learning from the each and ever every interactions is another secret recipe. Develop or develop the subconscious habits of listening to yourself as you speak. And अब यहाँ पे क्या बता रहे हैं, यहाँ पे टाइम नहीं करते हैं वेस्ट, पढ़ना है पढ़ के देख लेना, अगर पढ़ना है तो एक बार पढ़ लेना, नहीं लगता है कि नहीं हमको नहीं पढ़ना, मतलब पढ़ भी लेंगे तो एक बार अगर लगता है तो आप पढ़ लीजिए, फटाफट से एक बार में पढ़ लो और एक अंडरस्टैंडिंग बिठा लो कि हाँ इसमें कुछ ऐसा टेक्निकल का ये बता रहे हैं, कम्युनिकेशन स्किल हो रही है और उसको अब कैसे इन्हेंस कर सकते हैं, कैसे अच्छी कर सकते हैं वो बताई जा रही है। और यहाँ पे और क्या बता रहे हैं कि किस किस तरीके से आप अपने कम्युनिकेशन को और अच्छा बना सकते हो, बाकी सारी चीज़ें ही बता रहे हैं। ठीक है, ऐसा कुछ बता रहे हैं। अब यहाँ पे आपने ये चीज़ समझ ली, अब जाओ सीधा क्वेश्चन पे। अब क्वेश्चन देखो ये है 1 2 3, तीन क्वेश्चन दे रखे हैं हमको, सॉरी 4 क्वेश्चन है। ठीक है, 4 क्वेश्चन है। 4 क्वेश्चन में आपको हो सकता है ये 2 मार्क्स का मिल सकता है, ये 2 मार्क्स का हो सकता है, आ, ये 1 मार्क्स का हो सकता है, 1 मार्क्स का हो सकता है, कैसा भी नंबरिंग हो सकता है। ये 2 2 2 2 सारे 2 2 के हो सकते हैं, कोई 3 2 के हो सकते हैं, एक 1 का, नंबरिंग कोई भी हो सकती है, हर बोर्ड का अलग अलग है। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, why is it necessary to have good communication skill, क्यों अच्छ-, ज़रूरी है कम्युनिकेशन स्किल की आवश्यकता क्यों है, क्यों ज़रूरी है, पहला क्वेश्चन ये है। How can communication skill be developed, कैसे कर सकते हैं हम कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप कैसे कर सकते हैं, दूसरा ये है। तीसरा फिर से आ गया कि एक वर्ड है उसका आपको मीनिंग बताना है, तो ट्रेट, यहाँ पर पैसेज में कहीं ट्रेट मिलेगा हमको, उसको देखेंगे।
What is the mean by the word utter? Utter का मीनिंग क्या है, इसको भी हमको देखना होगा कि अटर मीन्स क्या होता है। तो अगर आपने चैप्टर्स अच्छे से पढ़े होंगे तो वहां पर ये दोनों वर्ड्स बहुत बार रिपीट हुए हैं, सो मेनी टाइम्स, ठीक है। अगर वहां से समझ में आता है तो ठीक है, नहीं देखा मैम हमने तो नहीं पढ़ा, नहीं समझ में आया, तो हम पैसे से इसको कैसे निकाल सकते हैं वो चीज़ देखेंगे हम, ठीक है। हो सकता है आपको आते हो, आपने पढ़े हो, उस टाइम पे ध्यान नहीं आ रहा हो, ठीक है, वो नहीं पता है। हम ये ट्रिक, हम ये देखेंगे कि हम कैसे निकाल सकते हैं। मैं तो आपको दो मिनट में बता दूंगी इनके आंसर क्या है, लेकिन मैं आपको ये बताऊंगी कि आप कैसे फाइंड करोगे उस चीज़ को। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि नेसेसरी पूछ रहे हैं कि गुड कम्युनिकेशन के लिए क्या-क्या जरूरी है। चलते हैं हमारे किस पे, हमारे पैसेज पे। तो पैसेज पे आ गए फिर से कि गुड कम्युनिकेशन। अब आपको देखो गुड कम्युनिकेशन कहाँ मिल रहा है, कि क्या जरूर, गुड कम्युनिकेशन के लिए क्या-क्या जरूरी है। हाँ, तो यहाँ देखो आंसर दिख रहा है आपको कि पीपल जो है, लोग जो है वो आपको जज करते हैं, इवेल्युएट करते हैं, प्रमोट करते हैं basis on your communication skill. तो यहाँ से हमको क्वेश्चन एज इट इज नहीं दे रहा है कि भाई हाँ आपको ये पूछा जाए कि why is necessary to have a good communication, क्यों जरूरी है। तो जरूरी इसलिए है क्योंकि इसी से लोग आपको जज करते हैं, इसी से लोग आपको देखते हैं, इवेल्युएट करते हैं, आपका मूल्यांकन करते हैं कि आप कितने कैपेबल हो, कितने सही हो, कितने नहीं हो। अब आपको अपना आंसर लिखना है। तो वाई से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, तो आंसर कैसे लिखोगे? आंसर ऐसे लिखोगे, इट, अपना सब्जेक्ट पहले उठाना, it is necessary to have good communication because, because लिख के अब जाना अपने पैसेज में, फिर वहां से निकालना कि हाँ अब क्या क्या लेना है। तो बिकॉज में क्या देख रखा है कि बिकॉज, बिकॉज पीपल, यहां से एग्जैक्टली ऐसा कैसा उठा लो, पीपल विल जज, evaluate, promote on block you basis on your communication skill. ये फर्स्ट का आंसर, ठीक है, वेरी सिंपल। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है how can communication skill be developed, कैसे कर सकते हैं डेवलप, तो उसके लिए क्या है, अब यहाँ पे क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है हाउ से, तो हाउ के लिए क्या करना है, कैसे कर सकते हैं। तो कैसे कर सकते हैं, हम कर सकते हैं कम्युनिकेशन स्किल। तो आप लिखिएगा, ये कम्युनिकेशन पूरा एक स्किल एक एज अ सब्जेक्ट परफॉर्म कर रहा है ना, तो हम क्या लिखेंगे, इट, या तो इट लिखो या कम्युनिकेशन स्किल लिखो। Communication skill can be developed, developed उसके बाद आप बाय या दैट इस तरह से अपने आंसर को शुरू करोगे। तो हम देखते हैं कि कम्युनिकेशन स्किल को कैसे डेवलप कर सकते हैं। अब आंसर में जाओ, कम्युनिकेशन स्किल लिख के उसके बाद लिखना अपनी helping verb, communication skill can be developed by, अब बाय के बाद कहाँ से कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं हम अपनी कम्युनिकेशन स्किल को अच्छा कैसे कर सकते हैं, कैसे डेवलप कर सकते हैं। तो अगर हम आंसर पढ़ें, since habits form by repeating both good और बैड फॉर्म्स ऑफ कम्युनिकेशन, यहाँ पे कह रहे हैं कि अपनी जो आदत है चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो उसको रिपीट करो, देन और Learn करो, ऑब्जर्व करो, जो ग्रेट कम्युनिकेटर्स हैं जो अच्छे से बोल पाते हैं उनको आप ऑब्जर्व करो, उनको देखो, एंड अडॉप्ट देयर स्टाइल, उनकी स्टाइल को अडॉप्ट करो, उनकी स्टाइल को अपनाओ।
और traits in written and verbal form, और उनकी जो लिखने की जो है ट्रेट्स हैं उनको देखो। और देखो अब यहाँ पे आपको थर्ड वाले का भी मिल गया कि ट्रेट्स, ये चीज़ भी हमको दिख गई कि ट्रेट्स करना है in written and verbal form, कि वो किस तरह से लिखते हैं, क्या करते हैं, कैसे बोलते हैं, वो सारी चीज़ें आपको देखनी है। The art of listening and learning from each and every interaction is another secret recipe. अब ये वाला जो चीज़ है, develop the subconscious habit of listening to yourself as you speak and now when to pause. और आपको क्या करना है, ये खुद से आपको देखना है। अब यहाँ पे देखो ये भी ये कह रहे हैं कि आप डेवलप कर सकते हो सबकॉन्शियस हैबिट से कि लिसनिंग योरसेल्फ, अपने आप को खुद को बता सकते हो कि कब मुझे रुकना है, कब मुझे बात करना है। ये आप खुद से ऑब्जर्व करो कि किस किस बात पे मुझे रुकना है, किस बात पे मुझे बोलना है, तभी आप सही तरीके से कम्युनिकेशन कर सकते हो। तो यहाँ से तो हमारा आंसर नहीं मिल रहा, हमको जो हमारा आंसर मिल रहा है वो यहाँ से मिल रहा है कि कैसे डेवलप कर सकते हैं। तो डेवलप करने का ये तरीका हमको ये लग रहा है कि गुड और बैड जो फॉर्म्स होती है कम्युनिकेशन की, उनको रिपीट करना है और Learn करना है ऑब्जर्व द ग्रेट कम्युनिकेटर्स को, और अडॉप्ट करना है उनकी स्टाइल को, traits in written and verbal form. बस यहीं तक ही लिखेंगे हम अपने आंसर को, यही ठीक लग रहा है। तो अब आप क्या करना, अब आपने जहाँ से लिखा था वहाँ से जो क्वेश्चन चल रहा था हमारा, तो हमने लिखा था communication can be developed. Developed के बाद लिखो by repeating both good and bad forms of the communication, learn to observe that communicators and this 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 this, बस दैट्स इट. ठीक है, तो हमारा सेकंड का भी आंसर हो गया। अब बचे थे दो, है ना, एक था हमारा अटर और दूसरा था ट्रेट, दोनों का मीनिंग बताना था। तो ट्रेट तो हमको यही मिल गया, ट्रेट्स। तो ट्रेट्स इन रिटर्न, तो ट्रेट्स इन रिटर्न से आपको क्या समझ में आ रहा है, ट्रेट्स इन रिटर्न की रिटर्न लिखने में, रिटर्न करने में ट्रेट्स। तो यहाँ कम्युनिकेशन की बात हो रही है, तो कम्युनिकेशन में कुछ कह रहे हैं कि डेवलप करना है, अच्छा करना है, जो अच्छे कम्युनिकेटर है ना उनको देखना है, उनका स्टाइल देखना है और उनका लिखने का, अब लिखने का क्या होगा, लिखने का उनका कुछ स्टाइल होगा और या उनका कुछ स्पेशल चीज होगी, उसको कहते हैं। तो ट्रेट मीन्स होता है किसी चीज की विशेषता होना, किसी चीज का स्पेशल होना। और ये वर्ड मैं आपको बता दूं कि हमने चैप्टर में कहाँ पढ़ा था, हमने ये चैप्टर में पढ़ा था, एने फ्रैंक था ना, जो उसके टीचर जो उसको कहते थे कि है ना लिखने के लिए देते थे, कोई भी पैसेज होता था और कोई भी एक टॉपिक होता था चैटर बॉक्स वाला, वो चैप्टर हमने पढ़ा था। तो वहाँ पे उसने ये नहीं कहा था कि है ना ये आ, ये जो है ये तो स्टूडेंट्स का, ये बच्चों का एक ट्रेट होता है, एक विशेषता होती है कि बच्चे ज़्यादा बोलते हैं और मुझे ये मेरा जो क्वालिटी है मुझे मेरी मम्मी से मिला है, याद आया। तो वहाँ पे इसी ट्रेट का मतलब हमने समझा था। तो इसका मतलब क्या होता है, कोई विशेषता, कोई चीज़ स्पेशल होती है। नेक्स्ट हमने देखा था अटर। अब अटर वर्ड ढूंढो कहाँ मिल रहा है, तो अटर मिल रहा है हमको ये रहा, one unnecessary word uttered at a wrong time और place can ruin a relationship. कह रहे हैं कि अननेसेसरी मतलब जरूरत ना हो और ऐसा अगर वर्ड क्या कर रहे हैं रॉन्ग टाइम पे कुछ कुछ कर रहे हैं, प्लेस कैन बी रिलेशनशिप। तो अब यहाँ से समझ में आ रहा है कि अटर का मतलब ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है कि कोई भी अगर अननेसेसरी वर्ड अगर हम बोल देते हैं तो उससे क्या होता है, तो बोल देते हैं तो उससे क्या हो जाता है, आपका रिलेशन जो है वो रुइन मतलब खराब हो सकता है। एक गलत टाइम पे गलत बात बोल, कोई भी बात जो है फालतू बोल दो तो उससे आपका रिलेशन खराब हो सकता है। तो यहाँ पे बोलना वाली चीज आ रही है, तो यस अटर मीन्स होता है स्पीक, ठीक है। तो आप अपने वर्ड को लिख सकते हो। तो ऐसे फाइंड करके आप देख लो कि हाँ इसका मीनिंग लाइन के अकॉर्डिंग क्या बन रहा है। हो सकता है हमको आंसर नहीं पता हो, इसका मीनिंग नहीं पता हो, लेकिन अगर आपको लगता है कि मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप इस तरीके, अगर आता है अटर मतलब समझते ही पढ़ते ही अगर आपको पता है इसका मीनिंग ये होता है तो फटाफट लिख दो, नहीं आता है तो इस तरीके से एटलीस्ट एक चांस ले सकते हो, क्या पता सही हो जाए, आपकी समझ के अकॉर्डिंग वो चीज़ सही निकल जाए, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे किसी ने स्पीक लिखा तो वो चीज़ समझ में आ रही है कि हाँ भाई स्पीक यानी बोलने की बात हो रही है, समझ में आ रहा है, लाइन से यही मीनिंग निकल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, ये आपकी प्रैक्टिस से होगा। तो प्रैक्टिस करोगे उतना आपको समझ में आएगा कि किस किस तरीके से, और डिफरेंट डिफरेंट बोर्ड में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन होते हैं। किसी किसी में आपको पैसे दे देंगे और एमसीक्यूज बेस्ड होगा तो आप एमसीक्यूज बेस्ड पे देखेंगे तो वो वेरी ईजी हो जाता है, और कहीं आपको बिल्कुल डिस्क्रिप्टिव आंसर लिखना होगा अच्छे से तो उसके लिए आपको इस तरीके से देखना होगा। अब आंसर देख लेते हैं हम एक बार क्या क्या दे रखा है। Why is necessary to have good communication skills, जिसके लिए हम देख, अब यहाँ से देखो यहाँ पे इसने बिकॉज से लिखा हुआ है, तो हमको बिकॉज से नहीं लिखना है, हमको यहाँ से क्वेश्चन में से उठा के फिर लिखना है। तो it is necessary to have good communication skills because, then आप अपना आंसर लिखोगे। Clear. Next question number two, how can communication skill to skill skills be developed. तो इसके लिए भी मैंने आपको यही बोला कि पहले क्वेश्चन में से निकालना, फिर आप बाय रिपीटिंग से लिखना स्टार्ट करना। यहाँ डायरेक्ट बाय रिपीटिंग से मत लिख देना, या चैप्टर में से वो जहाँ से जो भी पैसेज में से जो लाइन है एज इट इज मत लिख देना, थोड़ा सा क्वेश्चन में से लेके फिर अपने आंसर को फ्रेम करके लिखना। नेक्स्ट, नेक्स्ट है what is meant by the word trait. Trait मतलब होता है कोई चीज की विशेषता, तो आप स्पेशलिटी लिख सकते हो, क्वालिटी लिख सकते हो, कोई भी वर्ड लिख सकते हो, आपका वो आंसर ठीक जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमने अटर का मीनिंग देखा, तो अटर का मीनिंग क्या होता है, स्पीक, बोलना। क्लियर। नेक्स्ट अब आती है बात Seen Passage की। ये Seen Passage कहाँ आता है? Seen Passage आता है यूपी बोर्ड में, जहां पर आपके जो चैप्टर है उसी में से कोई एक्सट्रैक्ट निकाला जाता है, किसी भी एक चैप्टर का अंश निकाला जाता है और वो लिख दिया जाता है, और वहां से आपको क्वेश्चन किए जाते हैं, उनके आपको आंसर्स देने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो Seen Passage है वहां आप अपने साथ आंसर डाल सकते हो। क्यों? क्योंकि Seen Passage आपका पढ़ा हुआ होगा, वो आप ही की बुक से होगा, तो वहां पर आपसे चेक किया जाता है कि आप कैसे अपने आंसर को अच्छे से तरीके से लिख पाते हो। तो वहां आप अपने आंसर में कुछ चीज ऐड करोगे ना जो चैप्टर के अंदर होगी और पैसेज के अंदर अभी नहीं आपको मेंशन होगी, तो वहां से आप डाल सकते हो, ठीक है। तो ये रहा।
फर्स्ट चैप्टर था जो हमारा लेटर टू गॉड, वहीं से ही है। Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. ये वो वाला चैप्टर है, ये वो वाला एक्सट्रैक्ट है जहाँ पे उसको मनी मिलती है और मन, जो मनी ऑर्डर आता है उसका, वहाँ से उसको मनी जब मिलती है। Such was his confidence but he became angry when, और वो बहुत ज़्यादा क्या करता है, कॉन्फिडेंट होता है कि जब उसके पास वो जो लेटर आता है तो उसको ऐसे नहीं लगता कि गॉड ने भेजा है और अच्छा गॉड ने भेजा है, वो उसको ऐसा था कि हाँ ये तो कॉन्फिडेंट है कि गॉड ने भेजा होगा, जब गॉड को लिखा है तो गॉड ही भेज रहे होंगे। बट वो क्या करता है, जैसे ही खोलता है तो उसको गुस्सा आ जाता है और वो काउंट, गुस्सा क्यों होता है क्योंकि वो जब मनी को काउंट करता है तो उसको क्या मिलता है, उसको लगता है कि उसने उसको वो सोचता है सोचता है कि है ना भगवान गलती नहीं कर सकते हैं और दूसरा भगवान मुझे डिनाई नहीं कर सकते हैं कि मैंने क्या मांगा है। Immediately Lencho went up to the window, और वो विंडो पे जाता है to ask for paper pink, paper ink, paper और इंक के लिए बोलता है कि मुझे पेपर और इंक दो। On the public writing table, जो पब्लिक राइटिंग टेबल होती है वहां जाता है, स्टार्ट राइटिंग और स्टार्टेड राइटिंग, और राइटिंग लिखना करना शुरू कर देता है with much wrinkling of his brow. वो अपने जो ब्रो है वहां पे बहुत ज़्यादा रिंकल यानी बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ बना के, और क्यों बनाता है क्योंकि by the effort he had he had to make to express his ideas. वो अपने आइडियाज़ को एक्सप्रेस करता है कि भाई मैं क्या चाहता था और तुमने क्या भेजा है। मैं हंड्रेड पैसों चाहता था लेकिन उसने कितने भेजे थे, सेवेंटी पैसों भेजे थे जो वहाँ के पोस्ट मास्टर थे उन्होंने। तो उनको ये था, उन्होंने फिर बताया कि मैं इसलिए इसलिए मांग रहा था। When he finished he went to the window, जब उसने ये सारा लेटर लिख दिया, उसने फिनिश करके जब विंडो पे गया, by the stamp with the licking, उसने अपने ऐसे मतलब चार वो मुंह का जो थूक है वो उसी से लगा के उसने उसको क्या कर दिया, फिक्स कर दिया एनवलप से, और इस तरह से फिस्ट मतलब अपनी मुट्ठी से ऐसे दबा के उसको चिपका दिया। हम करते हैं ना ऐसे करके कि वो जो स्टैम्प होते हैं वो बिल्कुल ऐसे चिपक जाते हैं गीले गीले से भी, तो उसने ऐसे ही लिकिंग करके मतलब चाट के उसको उसको चिपका दिया और उसको फिस्ट से ऐसे ऐसे करके पैक कर दिया। तो ये सारा हमारा लंच, ये मतलब इतना छोटा सा ही मिलेगा आपको, ऐसे बड़ा सा पैसेज नहीं मिलेगा, बहुत छोटा सा एक्सट्रैक्ट मिलेगा और उसी से रिलेटेड आपको क्वेश्चन मिलेंगे। क्वेश्चन देख लेते हैं। ये आपका फोर मार्क्स का आता है, हो सकता है आपका वन वन मार्क का हो जाए, ठीक है, या फिर दो क्वेश्चन ही आ सकते हैं, दो दो मार्क्स के आ जाएंगे, दो क्वेश्चन आ जाएंगे, दो दो मार्क्स के आ जाएंगे, या फिर एक एक आ जाएगा। तो टोटल मिला के आपका फोर मार्क्स का होगा ये, ठीक है। सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। Why was Lencho not surprised on seeing the money? Lencho money को देख के सरप्राइज क्यों नहीं हुआ? पहला क्वेश्चन तो ये। तो अब अगर आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ रखा है तो आपको पता है कि वो सरप्राइज क्यों नहीं हुआ, because उसको क्या था, उसको गॉड पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट था, बहुत ज़्यादा ट्रस्ट था, तो इसलिए उसको इस ये देख के उसको सरप्राइज नहीं हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच टू रीजन, दो रीजन बताओ, did he give to justify his anger. उसके एंगर, उसके गुस्से को जस्टिफाई करने के दो रीजन बताओ, देख लेंगे अभी। Why did he go to the window to ask for paper and ink? वो विंडो पे क्यों गया पेपर और इंक मांगने के लिए? क्योंकि वो क्या करना चाहता था, he wants write another letter to God. ठीक है, नेक्स्ट क्या था, which word in the passage mean the same as least and smallest. अब आपसे पूछा जाएगा कि ये जो वर्ड दे रखा है लीस्ट और स्मॉलेस्ट, ऐसा ही पैसेज में कौन सा वर्ड लगता है जो आपको इसके जैसा लग रहा है, ठीक है, जिसका मीनिंग जो है वो ऐसा ही है, इसके जैसा नहीं, जो इसका मीनिंग ऐसा ही हो। तो देखना है आपको पैसेज में कि मेरे पैसेज में पहला क्वेश्चन जो है कि वो सरप्राइज क्यों नहीं हुआ, उसका आंसर दे रखा है, तो उसका आंसर आपको इसमें नहीं दे रखा है क्योंकि यहाँ से शुरू हो रहा है Lencho showed not the slightest surprise, बिल्कुल भी उसको सरप्राइज नहीं हुआ on seeing the money. Such was his confidence but he became angry. अभी एंग्री वाली लाइन आ गई और उसके बाद हमको यहाँ पे कोई चीज नहीं, तो अब यहाँ से आपको क्वेश्चन जो दे रखा है उसका आंसर आपको खुद को बना के लिखना पड़ेगा। बना के क्या लिखोगे, अब यहाँ वाई दे रखा है, फिर से आपको क्वेश्चन कैसे लिखना है, आप लिखेंगे Lencho, Lencho was not surprising on seeing the money. अब यहाँ से मैं यहाँ लिख देती हूँ, ठीक है, because, अब यहाँ से आपको देखो आंसर जो आप बच्चे कह रहे थे ना कि मैम हमको आंसर लिखना सिखाइए, तो आप वहाँ, यहाँ से अपने आंसर को लिख सकते हो। अब आपको हिंदी में क्या समझ में आ रहा है, हिंदी में समझ में आ रहा है क्योंकि उसको क्या था, गॉड पे विश्वास था, ठीक है, तो आप लिखेंगे because his, उसको ना, तो उसके, उसके लिए क्या यूज करेंगे, his, because his faith, because his faith in God, God में था, अब गॉड के लिए G O D God capital लिखेंगे क्योंकि गॉड एक स्पेशल है। Because his faith in God was, God के ऊपर उसको क्या था, सो स्ट्रॉन्ग, ठीक है, सो स्ट्रॉन्ग, बस इतना आंसर लिख दो कि उसको विश्वास था गॉड के ऊपर, इसलिए उसने इस तरीके से किया था। नेक्स्ट है which two reason did he give to justify his anger. अब आप यहां से अपने आंसर को कैसे लिखोगे कि विच पूछा है कौन से दो रीजन है, तो आप लिखना ही, अब did they रखा है, जब भी आपको वर्ब, अ, क्वेश्चन में did they रखा है तो डिड कहाँ है, पास्ट के लिए। अब हमको क्वेश्चन है ये, तो क्वेश्चन में तो did use किया है, लेकिन हम जब अपना आंसर लिखेंगे तो किसमें लिखते हैं, हम अफर्मेटिव सेंटेंस में लिखते हैं, सिंपल सेंटेंस में लिखते हैं, और सिंपल सेंटेंस के लिए हम क्या यूज करते हैं, वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज करते हैं। तो यहाँ से आपको अपने आंसर को कैसे लिखना है, क्वेश्चन नंबर जो टू है उसका आंसर आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे ही गिव की सेकंड फॉर्म क्या होती है, गिव गेव, आप लिखेंगे he gave to justify his anger, ठीक है, to justify यहाँ से लिख देना, ठीक है, टू जस्टिफाई हिज एंगर कैसे किया, अब यहाँ पर इस तरीके से ऐसे लगा देना, फिर दो रीजन लिखने हैं। तो अब यहाँ जाते हैं, दो रीजन कौन से हो सकते हैं वो देखते हैं। तो दो रीजन कौन से कौन से हो सकते हैं। पहला रीजन तो था उसने क्या बोला था कि गॉड मिस्टेक नहीं कर सकते हैं। दूसरा रीजन उसने क्या दिया था कि गॉड जो है वो कभी मुझे मनी देने के लिए डिनाई नहीं करेंगे, मना नहीं करेंगे। तो पहला आप लिख सकेंगे, फर्स्ट नंबर डाल के लिख देना, God could not have made a mistake. तो फर्स्ट तो हमको यहाँ से मिल गया। और सेकंड, अब सेकंड रीजन क्या है कि वो डिनाई नहीं कर सकते, मना नहीं कर सकते, ये दूसरा रीजन था। तो आप क्या करोगे, गॉड है तो गॉड लिख दो यहाँ पर, नॉर को हटा देना, गॉड कुड, अब नॉर था नहीं के लिए तो लिख देना गॉड कुड नॉट, नॉट लगाना, ठीक है, नहीं ये नॉर है, इस नॉर को हटाने के लिए हमने नॉट लगा दिया है। तो God could not have denied, अब लेंचो हटा देना, व्हाट ही हैड रिक्वेस्टेड, कि एक तो ये चीज कि आ, मैंने क्या मांगा था, और दूसरी मतलब मिस्टेक नहीं कर सकते, और दूसरा मना नहीं कर सकते, तो ये दो रीजन थे। तो आप वन नंबर डाल के ये लिख देना, सेकंड नंबर डाल के आप क्या लिख दोगे, God could not have denied, इस ही को भी हटा देना, denied what he had requested. Clear. Next, next है हमारा क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, why did he go to window to ask for paper and ink. इसका आंसर मैंने बता ही दिया था कि आप क्या लिखोगे, वाई लिखा है, वाई से आप क्या लिखना, ही। अब फिर से डिड आ गया, तो डिड के लिए क्या यूज करते हैं, डिड के साथ हम वर्ब लेंगे, हमारी जो भी हमारी वर्ब होगी उसका सेकंड फॉर्म लेंगे, क्योंकि हम सिंपल सेंटेंस बना रहे हैं। तो अब यहाँ पे क्या है हमारी वर्ब, हमारी वर्ब है गो। अब गो की सेकंड फॉर्म क्या होती है, गो वेंट। तो यहाँ आंसर कैसे लिखेंगे, he went to the window to ask for pen and ink because, because he wanted to write another letter to God, another letter, sorry, another letter to God. Okay, क्योंकि वो क्या करना चाहता था, एक और लेटर लिखना चाहता था, किसको, गॉड को। तो इस तरीके से आप अपने आंसर लिखो। अब यहाँ देखो मैंने क्या लिखा है, बिकॉज ही वांटेड। वांटेड क्यों लिया है, क्योंकि सेंटेंस जो है वो किस में चल रहा है, पास्ट में चल रहा है, तो मुझे पास्ट को ही कंटिन्यू करना है, क्योंकि हम बात भी क्या कर रहे हैं कि उसने दूसरा लेटर जो लिखा वो किसके लिए लिखा, गॉड के लिए लिखा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वांटेड लगाना है। क्लियर। नेक्स्ट लास्ट है हमारा, which word is passage mean the same as least and smallest. तो यहाँ पे आपको अगर आपने देखा होगा तो यहाँ पे दिख रहा है ये फर्स्ट नंबर जो है ना स्लाइटेस्ट। तो स्लाइटेस्ट का मतलब क्या होता है, लीस्ट मतलब क्या होता है, सबसे कम, स्मॉलेस्ट मतलब सबसे छोटा। और यहाँ पे भी स्लाइटेस्ट का मतलब क्या है कि उसको बिल्कुल भी ज़रा भी सरप्राइज नहीं हुआ, मतलब अब जो भी चीज़ है वो जैसे हम कह रहे हैं लीस्ट सबसे कम, ठीक है, ऐसे ही क्या बोल रहे हैं हम स्मॉलेस्ट सबसे कम सबसे छोटा, तो ऐसे ही स्लाइटेस्ट मतलब सबसे कम जो है उसको सरप्राइज यानी स्लाइटेस्ट जरा सा भी सरप्राइज नहीं हुआ, तो यहाँ से वो वाला मीनिंग निकल रहा है। तो स्लाइटेस्ट किसकी तरह है, बिल्कुल आपका जो लीस्ट और स्मॉलेस्ट, ठीक है, स्मॉलेस्ट की तरह। ओके, नेक्स्ट है डन, है ना, इतना ही था। अब आंसर्स देख लेते हैं हम एक बार कि क्या क्या आंसर हो सकते हैं जो हमने लिखा है उसके अकॉर्डिंग। तो फर्स्ट क्वेश्चन था why was Lencho not surprised on seeing the money, Lencho faith in God. अब देखो यहाँ पे इसने क्या किया है, Lencho's faith in God was so strong that he was not surprised on seeing the money. But हमने कैसे लिखा था, हमने लिखा था पहले हमने क्वेश्चन में से पिक की थी लाइनें, फिर हमने बिकॉज करके लिखा था। तो आप बिकॉज कर, जो हमने पहले डिस्कस किया था वैसे ही कर लेना कि Lencho, Lencho was not surprise on seeing the money, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने यहाँ से लिखा है, दैट लगा के ही से लगाया है। हमने क्या किया, पहले वो लिख दिया, फिर बिकॉज लिख के बिकॉज, बाकी तो हमने ऐसा ही लिखा था because Lencho's faith in God was so strong. Clear? तो दोनों तरीके से लिख सकते हो, बिल्कुल दोनों तरीके सही हैं। नेक्स्ट है टू रीजंस बताने थे, तो टू रीजंस में पहले हमने क्या किया, यहाँ पे डायरेक्ट वन टू दे दिया। हमने क्या किया, हमने पहले लाइन ऊपर से पिक की थी, हमने क्या लिखा, he, he gave to justify his anger, फिर इस तरह से करके फिर आपने वन और टू डालोगे तो ज़्यादा अच्छा लगता है आंसर। तो ये हमने तो बाकी देख लिया था, बाकी तो ठीक ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री जो देखा था वो क्या था, why did he go to the window to ask for paper and ink. तो हमने देखा था कि द ही वेंट टू, हमने यहाँ से लिखा था ही वेंट, हमने वेंट ही बनाया था, he went to the window to ask for pen and ink because he wanted, हमने भी वांटेड ही लगाया था, because he wanted to write another letter to a god. ठीक है, मैंने गॉड ही लिखा, लिखा था, आप अ गॉड लिख देना। ओके, नेक्स्ट लास्ट था हमारा question number four, which word is the passage mean the same as least and smallest, जिसका मीनिंग हमने निकाल दिया था कि इसका मीनिंग क्या होगा, हमने स्लाइटेस्ट दिखाया था एंड बिल्कुल वही है स्लाइटेस्ट। इस तरह से अपने आंसर को लिखना है, ऐसे स्लाइटेस्ट लिख, लिख के मत छोड़ देना, अच्छे से लिखना, the word slightest means as the same as least and smallest. ठीक है, कोई भी चीज़ हम सबसे कम कम की बात कर रहे हैं तो स्लाइटेस्ट भी मतलब बिल्कुल भी ज़रा भी इस टाइप से बोल रहे हैं तो होता है। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के पैसेज। आई होप आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी इस चीज़ों से कि हाँ कैसे कैसे हम अपनी अंडरस्टैंडिंग, जितनी अंडरस्टैंडिंग है उसके साथ अपने पैसेज को सॉल्व करें। और इसके लिए आपको क्या करना है, सिर्फ प्रैक्टिस करना, आज ही कर लेना, दो तीन सेट निकाल लेना, एक बार करके देख लेना, तो आपको भी समझ में आ जाएगा कि हाँ हम कर पा रहे हैं। और हो सकता है आपका वर्ड वाली जो चीज़, जो ऐसे वर्ड्स हैं या आपके सिनोनिम्स हैं, एंटोनिम्स हैं, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो वहां आपसे हो सकता है मिस्टेक हो जाए, वैसे नहीं होगी, जैसे मैंने आपको बताया वैसे आप ट्राई करना, वो लाइंस देखना जहां पे वो वर्ड जो पूछा गया है, तो वहां से आप कुछ मीनिंग तो निकाल ही लोगे, ठीक है। प्रैक्टिस बाकी ज़रूरी है, प्रैक्टिस ज़रूर करना। Okay, thank you so much, bye bye and take care.